इस कुद भी आज सो बेक्टु एड़ा वसे कुद भी आज दोस्तों कैसे हैं सामेंट को तो हम सब ठीक होंगे तो दोस्तों आज मैं आपको कुछ सॉफ्ट्वेर्स डाउंडोड करना और इस्टाल करना सिखाऊंगा तो चलते हम आपने आज की टापिक तरह लिकने सपहले अगर आपने भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ने किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइक वीडियो बनाता हूँ तो आज जो जो सॉफ्ट्वेर्स की लिस्टोनर ने दीए हम वो डाउंडोड और इंस्टाल करना सीखेंगे इन पर वर्क कैसे करना है वो हम नेक्स्ट वीडियो में रेखेंगे विंडरार इदर मैं इसको डाउंडोड कर रहा हूँ तो आप 64-bit और यह 32-bit डाउंडोड कर सकते हैं तो मैं 32-bit नहीं करूंगा 64-bit कर रहा हूँ तो यह डाउंडोडिंग स्टार्ट हो गई है अब देख सकते हैं इधर इमेल इंटर करने का बोल रहा है नहीं में पीडर इंटर नहीं करूंगा और यह स्टैब उन्होंने बताया हुए कि आप में इसको विस्तिके से इस्टाल करना है तो नेक्स्ट विंडो में नेक्स्ट टैब में चेक कर लेते हैं डाउंडोडिंग इसके अल्मस्ट हो चुकी है इस में इसको ऊपन कर लेता हूं इस्टाल पर क्लिक करोंगा जो गया आप इसे स्लेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं में बाइड फाल को ही उके कर रहा हूं और डन कर रहा हूं कि मैं इस बस इस्टाल हो चुका है झाल झाल तो वह 32-bit था तो मैं इसको चेक का रहा था 64-bit दोनो मैंने किये हुए अब इदे में Skype लिखूँगा Skype डाउनलोड Skype for Windows और यह सिस्टम रिक्वार्मेंट से दर में दिए है यहाँ चेक कर सकते हैं कि इसकी सिस्टम रिक्वार्मेंट के डाउनलोड इन स्टार्ट हो चुके हैं तो यह बाकी का फिसर सिस्टम के रिवन होने दिए हैं लिकिन मैं इसको उपन का रहूं Windows पोसे से रहे हैं अडिशनल सौटरे Skype for Windows 10 System Requirements Skype for Mac System Requirements आपको जो चाहिए आप दर से डाउनलोड कर सकते हैं Skype for Linux System Android iOS Web तो यह अलमास्ट हो चुके है इसको उपन करके इस्टाल पी क्लिक का रहूं तो यह 32-bit है X86 का मतलब है कि यह 32-bit software है X64 का मतलब होता है कि यह 64-bit software है तो यह Windows 64-bit है तो इसलिए मैं दोनों softwares कर सकता हूं 32-bit भी और 64-bit विन राज को मैंने पहले किया है वह 64-bit था यह 32-bit है Let's go पी क्लिक का रहा हूं इसको sign-in कैसे करते हैं Skype, phone, email यह मैं नेक्स्टूडियोज में आपको बता हूंगा कि यह account कैसे करते हैं Sign-in, security, key, sign-in, options विससरे हम नेक्स्टूडियोज में दिखेंगे कि आज से download and install का तरिका प्राओंगा आपको विडियो लेंट ही हो जाएगी नेस्ट टॉकिक में हम इसको explain करेंगे download exams करेंगे हम यहाँ पर कफ़ी सारे variants available है सारे ही 64-bit के लिए हम most latest software कर रहे हैं अब इसकी downloading स्टार्ट हो चुकी है यह काफी टाइम लेगा तो हम एको software है last one हमारा sublim text हम इसको download कर लेते हैं अब तक परस्टमल वेबसाइट को ओपन कर रहा हूँ यह लोड हो रही है अभी नीचे इसके कुछ फीचर्स वेरा दिए गए है अब इसको चेक कर सकते हैं जाएं और देफिनेशन तो यह एक अफिसर एदर चीजें देए लेहे हैं अब चेक कर सकते हैं अब एसको अब डाउनलोड गए नहीं डाउनलोड पर वेंड़ोस इसकी डाउनलोड इंस्टार्ट हो चुकी है अब शॉट साफ्पेर है यह जल्द ही डाउनलोड हो जाएगा डाउनलोड हो चीख है अब इसे हम ओपन कर लेते हैं नेक्स्ट कर रहा हूं इसको नेक्स्ट इस्टर वार फिनिश तो यह हमारा सॉट्वर इंस्टाल हो चुका है इसको रिस्टर कैसे करते हैं अब नेक्स्ट टूडियोज में देखेंगे यह यूज कैसे दिखते हैं जैंब सनुबर हमारा डाउनलोड हो चुका है अब मैं इसे उपन करूंगा यह हमारा 64-bit सॉट्वर है कफी सारे सॉट्वर इंस्टाल है तो यह कफी स्लो चाल रहा है यह हमारा जौड़ छूड़ चुक्याल ने स्कॉते ही रहा है की स्कॉते हैं तो यह हमारा जूड़ यह हमाराओ यह यह जूड़ यह भूड़ यह यह ऑना इए next इसको आप जो जो चाहिए आपको आप उसको मार कर ले ते में बैडर्फाओर्स सप्टेम को ही next कर रहा हूँ अगर आप इसके op da say evification change eign करना चाहएं application change eign कर लेने मैं इसको इतर ही next नेक्स ये next कर दूंगा language भी english next next नेक्स्ट तो इसके बार हमें यह अपिशिल वेबसाइट पर ले गए हैं यहां से अगर आपको कोई और सॉफ्टरे चाहिए वेब्प्रेस प्रूमला कोई भी सॉफ्टरे आप चाहिए तो आप दर से चेकर सकते हैं अपने रिक्वार्मेंट के साफ से अज कि विडियो में बस इतना ही दे हम आपने नेक्स्स वीडियो में नेक्स्स वीडियो में अणीे सब्रोर्ट को ढॉंड़ करना है इस्टार करना हो हंको यूज करना देखेंगे जितने हमें स्क्रीन पे नजर आ रहा है तो मिलते हैं हम आपने नेक्स्ट वीडियो में तक तक के लिए अलाहाफिछ, if you like my work, like, comment and share my video और आपको भी अगल कोई software download ने इस्टाल किराना है या यूज करना सीखना है और कोई भी अपको problem है comment section में या मुझसे पूछ सकते हैं या WhatsApp, email कर सकते हैं कर सकते हैं